आज हम तरारी विधानसभा क्षेत्र के जातीय समीकरण पर चर्चा करेंगे कि जातीय समीकरण की वजह से ये सीट किसके पाले में जाते हुए नजर आ रही है। एक तरफ भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार विशाल प्रशांत हैं जो sunilpandey के बेटे हैं, दूसरी तरफ आपको वामदल से rajuyadav उम्मीदवार हैं और प्रशांत किशोर ने अपने उम्मीदवार को बदलकर वहां से महिला उम्मीदवार किरण देवी को मैदान में उतार दिया है। प्रशांत किशोर, भारतीय जनता पार्टी और वामदल तरारी विधानसभा क्षेत्र में खूब लड़ाई लड़ रहे हैं, यानी चुनावी मैदान में उतर चुके हैं, एक दूसरे पर हमले कर रहे हैं। लेकिन जातीय समीकरण से कौन किस पर कितना भारी है, इसको लेकर चर्चा करेंगे। जातीय समीकरण को अगर देखा जाए तो यहां पर यादव और मुसलमान को जिसने सेट किया डंका उसी का बजा, जिसने यादव और मुसलमान को एक तरफा कर लिया डंका उसका बजा। यहां पर दलित और महादलित भी निर्णायक भूमिका में है और साथ ही साथ ब्राह्मण और भूमिहार की तो बात ही मत करिए। ब्राह्मण और भूमिहार अगर एकजुट हो गया तो फिर कोई सामने खड़ा होने वाला नहीं है। तरारी विधानसभा सीट पर सुदामा यादव जो है, सुदामा प्रसाद, वो यहां से विधायक थे और वो अब सांसद बन गए हैं, आरा के सांसद हो गए, तो तरारी विधानसभा सीट खाली हुई। अब इस पर उपचुनाव हो रहा है तो वामदल के तरफ से यानी कि सुदामा प्रसाद के पार्टी के तरफ से यहां पर rajuyadav को उम्मीदवार बनाया गया है। वहीं दूसरी तरफ नई पार्टी जनसुराज जो कि प्रशांत किशोर की पार्टी है, उसके तरफ से किरण देवी यहां की उम्मीदवार बनी है और फिर भारतीय जनता पार्टी ने विशाल प्रशांत को अपना उम्मीदवार बनाया जो कि sunilpandey के बेटे हैं। 2020 में जो sunilpandey दूसरे नंबर पर रहे, जो लगातार चर्चा में रहते हैं बाहुबली की वजह से, उनके बाहुबल उनको हमेशा चर्चा का विषय रखता है। और अब जातीय समीकरण पर नजर डालते हैं कि यहां पर जातीय समीकरण किसकी सबसे अधिक है और कौन किस पर भारी पड़ने वाला है। तो देखिए, सबसे पहले यहां पर हम बात करेंगे दलित और महादलित की। दलित और महादलित की बात करें तो यहां पर 55 से 60 हजार वोट दलित और महादलित का है। और उसके बाद आते हैं भूमिहार ब्राह्मण, तो भूमिहार और ब्राह्मण का वोट जो है वो 80 से 85 है, यानी 80 हजार से 85 हजार ब्राह्मण और भूमिहार है। राजपूत की बात करें तो राजपूतों की संख्या 20 हजार है। अगर यादव की बात करें तो यादवों की संख्या 35 हजार है। और उसके बाद हम कुर्मी, कुशवाहा और वैश्य की बात करें तो उनकी संख्या पैंतालीस हजार है। और फिर हम अति पिछड़ा की बात करें तो अति पिछड़ा की संख्या चालीस हजार है। मुसलमानों की बात करें तो मुसलमान की संख्या यहां पर तीस हजार है। और अब आते हैं कि ब्राह्मण और भूमिहार वोट किधर जाएगा। देखिए, उनके सामने भूमिहारों के एक बड़े नेता, बाहुबल की वजह से चर्चा में रहने वाले sunilpandey के बेटे विशाल प्रशांत चुनावी मैदान में, तो ये वोट इधर भी जाएगा। उसके बाद किरण सिंह, किरण देवी कहें, किरण सिंह कहें, वो भी चुनावी मैदान में है, तो वो भी वोट काटेंगी। राजपूत होने की वजह से वो भी वोट डैमेज करेंगी और राजपूतों की संख्या यहां पर बीस हजार है, तो वो स्वर्ण में भी सिंधमारी करेंगी, वो ब्राह्मण में भी सिंधमारी करेंगी, वो भूमिहार में भी सिंधमारी करेंगी। यहां पर यादव और मुसलमान को एकजुट रखना सबसे बड़ी बात है। अगर आप ब्राह्मण और भूमिहार को एकजुट जिसने रख लिया तो फिर जीत उसकी है। लेकिन यहां पर यादव और मुसलमान भी निर्णायक भूमिका में है। यादव और मुसलमान को एकजुट रखना बड़ी बात होगी। जहां एक तरफ कहा गया कि भारतीय जनता पार्टी परिवारवाद पर भरोसा नहीं करती, उस भारतीय जनता पार्टी ने sunilpandey को पशुपति पारस के पार्टी से बुलाया और पशुपति पारस से के पार्टी से बुलाकर उनके बेटे को अपने यहां उम्मीदवार बना दिया। पशुपति पारस लगातार sunilpandey के लिए लड़ाई लड़ रहे थे कि हमारे यहां एक योद्धा है जो 2020 में मजबूती से चुनाव लड़ा, निर्दलीय लड़ा तो दूसरे नंबर पर रहा, और अब उस उम्मीदवार को हम लोग उपचुनाव में खड़ा कराना चाहते हैं। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने सोचा कि पशुपति पारस को एक सीट देना पड़ेगा, इसकी वजह से उन्होंने sunilpandey को अपने पाले में बुला लिया और उनके बेटे को वहां से उम्मीदवार बना दिया। और अब यादव, मुसलमान, दलित, महादलित और फिर कुर्मी, कुशवाहा और वैश्य को अपने पाले में किसी तरीके से करना ही पड़ेगा। देखिए, प्रशांत किशोर चुनावी मैदान में है, उन्होंने हर जगह पर ऐसे उम्मीदवार को उतारा है जो 15 से बीस हजार वोट डैमेज करेगा और 15 से बीस हजार जो वोट डैमेज होगा वो भारतीय जनता पार्टी का डैमेज होगा, वो एनडीए का डैमेज होगा। भारतीय जनता पार्टी को भूमिहार, ब्राह्मण और राजपूत वोट करते आए हैं और इस वोट में जब सेंधमारी होगी तो नुकसान होगा प्रशांत किशोर की वजह से भारतीय जनता पार्टी को। यादव की अगर बात करें तो यादव rajuyadav की तरफ जा रहा है। दलित महादलित की बात करें तो वो भी rajuyadav की तरफ जा रहा है, क्योंकि दलित और महादलित आपको sunilpandey के बेटे को वोट नहीं करेंगे, क्योंकि वहां पर 90 के दशक में अगर देखा जाए तो एक लड़ाई लड़ी गई जिसमें दलित और महादलित को ऐसा एहसास हुआ कि जो रणवीर सेना है उसकी वजह, उनकी वजह से हमें दबाया जा रहा है। लेकिन उसका मेन मकसद क्या था? उसका मेन मकसद था कि लाल सलाम जो, जो खेतों पर कब्जा किया करते थे उससे मुक्त कराना, जिसमें दलित और महादलित भी पिस जाते थे, जिन्हें एक तरीके का शिकार बना लिया जाता था। उसकी वजह से उनके मन में आज भी बैठा है कि ब्राह्मण, भूमिहार और राजपूत जो हैं वो हमें दबा रहे हैं, और उसकी वजह से वो अपना वोट जो है वो किसी और को दे देते हैं। जैसे लोकसभा में दिखा, आरा के लोकसभा में दे, आप देख लीजिए लोकसभा चुनाव में किस तरीके से सुदामा प्रसाद ने बाजी मार लिया। आर के सिंह को कहा गया कि इनका काम बोलता है, इनकी काम की वजह से ये चुनाव जीत जाएंगे। ऐसा माहौल हुआ कि पूरे शाहाबाद क्षेत्र से भारतीय जनता पार्टी गायब हो गई और भारतीय जनता पार्टी इस गम को भूल नहीं पा रही है और इसलिए उपचुनाव को सेमीफाइनल समझकर खेल रही है कि अगर सेमीफाइनल हम जीतते हैं तो फिर फाइनल भी हम जीतेंगे, और फाइनल 2025 में है। देखिए 2025 के फाइनल चुनाव से पहले ये उपचुनाव जो है वो सेमीफाइनल की तरह है। सेमीफाइनल जो जीतेगा फाइनल में उसका प्रदर्शन काफी बेहतर होगा। जहां एक तरफ एनडीए ये दावा कर रही है कि 4-0 से हम महागठबंधन को हराएंगे, यानी 4 मारा रहेगा, उनका 0 स्ट्राइक रेट रहेगा। लेकिन महागठबंधन की ये 3 सीटें हैं, तरारी भी महागठबंधन की है, आपको रामगढ़ भी महागठबंधन का है, बेलागंज भी महागठबंधन का है। ये तीनों सीट पर महागठबंधन के विधायक थे जो कि अब सांसद बन गए, जिसकी वजह से उपचुनाव हो रहा है। इमामगंज एक एनडीए का था जिसमें जीतन राम मांझी विधायक थे, वो सांसद बन गए। तो इमामगंज के साथ साथ बेलागंज, रामगढ़ और तरारी पर भी एनडीए का दावा भरपूर है। एनडीए कह रहा है कि चाहे कुछ भी हो जाए ये सीट हमारे पाले में आनी चाहिए। और दो सीटें जो कि शाहाबाद क्षेत्र में है, रामगढ़ और तरारी, भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार यहां पर है और भारतीय जनता पार्टी प्रयास कर रही है कि ये सीट किसी तरीके से हमारे पाले में आए, ताकि जो दाग हमारे ऊपर लग चुका है कि शाहाबाद क्षेत्र से भारतीय जनता पार्टी को गायब कर दिया गया, अब उस शाहाबाद क्षेत्र में भारतीय जनता पार्टी के विधायक होंगे और भारतीय जनता पार्टी मजबूती के साथ ये कह पाएगी कि नहीं, शाहाबाद क्षेत्र से हम गायब नहीं हुए हैं, शाहाबाद क्षेत्र में भी हमारे विधायक हैं। अब देखने वाली बात यह होगी कि जिस शाह-, शाहाबाद क्षेत्र पर भारतीय जनता पार्टी लगातार वर्चस्व बनाने की कोशिश कर रही है। क्या वहां वो सफल होगी? सुनील पांडे भी कमजोर उम्मीदवार नहीं है, उनके बेटे चुनावी मैदान में है और वो ये प्रयास करेंगे कि उनके बेटे किसी तरीके से विधायक बन जाए। और देखिए, सुनील पांडे के साथ अगर देखा जाए तो दलित और महादलित के बड़े नेता चिराग पासवान और जीतन मांझी भी हैं, कुर्मी कुशवाहा के बड़े नेता नीतीश कुमार, सम्राट चौधरी और उसके बाद आपको उपेंद्र कुशवाहा भी हैं। और फिर वैश्य समाज तो भारतीय जनता पार्टी का वोट वोटर रहा ही है, राजपूत भूमिहार और ब्राह्मण भारतीय जनता पार्टी का वोटर रहा ही है। अब रहा बात यादव और मुसलमान की, तो यादव और मुसलमान को भारतीय जनता पार्टी अपने पाले में किसी भी हाल में नहीं ले सकती है। यादव टूटने से रहा और मुसलमान के मन में ये है कि हम सबको वोट दे देंगे, भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार को वोट नहीं कर सकते, तो इनको तोड़ना इतना आसान नहीं होगा। तो फिर से आप तरारी विधानसभा क्षेत्र में जातीय समीकरण को जान लीजिए। दलित और महादलित की संख्या पचपन से साठ हजार है, भूमिहार और ब्राह्मण की संख्या यहां पर अस्सी से पचासी हजार है, राजपूत की संख्या बीस हजार है, यादव की संख्या पैंतीस हजार है, उसके बाद कुर्मी कुशवाहा वैश्य की संख्या पैंतालीस हजार है, उसके बाद अति पिछड़ा की संख्या चालीस हजार है और मुसलमानों की संख्या तीस हजार है। यही है तरारी विधानसभा क्षेत्र के जातीय समीकरण। और तरारी विधानसभा क्षेत्र में जो इस बार माहौल बना है, ऐसा लग रहा है कि सबसे हॉट सीट तरारी विधानसभा सीट बनी हुई है। हालांकि बेलागंज में भी खूब चर्चा हो रही है क्योंकि यादव बनाम यादव की लड़ाई हो गई है। एक तरफ सुरेंद्र यादव के बेटे हैं विश्वनाथ यादव और दूसरी तरफ मनोरमा देवी जो कि जेडीयू की उम्मीदवार है, तो वहां भी लड़ाई जो है वो कांटे की है और चर्चा खूब हो रही है बेलागंज की, लेकिन सबसे ज्यादा चर्चा तरारी विधानसभा क्षेत्र की हो रही है। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने हमारे साथ और देखते रहें The India Top.